पुलिस अधिक्षक संभल यमना प्रसाद के आदेश के अनुपालन में अपर पुलिस अधिक्षक आलोग कुमार जैसवाल के कुशल नर्देशन में तथा पुलिक शेत्रादिकारी चंदोसी अशोक कुमार सिंग के कुशल नेत्रतव में चलाय जा रहे अपरादियों की पकर के अभियान में बहजोई कोतवाली पुलिस सर्विलांस वर एसोजी द्वारा मुक्विर की सूचना पर 6 घंटे के अंदर मनोना गाउं के जंगल में मुद्भेड के बाद अफरन किये गए बच्चों को सकुशल वरामत करते हुए तीन अप्राभियों को भी गिरपता किया गया इस घटना का खुलासा करते हुए पुलिस अधीक्षक संभल यमुना प्रसाद ने बताया कि बहजोई कोतवाली क्षेत्र के गाउं मंदनपुर से कल शाम एक साथ वर्ष ये बच्चे को अफरन कर लिये जाने की सूचना बहजोई कोतवाली को प्राप्त हुई थ जिसके खुलासे के लिए सर्विलांस, सोजी और कई थानों की पुलिस को लगाया गया था जिसमें पुलिस ने तीन अफरन करताओं को ग्राम मनोना के जंगल से गिरफतार किया तथा अफरन किये गए हिमांशु को भी 6 घंटे के अंदर सकुशल वरामत कर लिया गया इनके पास से दो बाइक, एक तमंचा, चार कार्टूस, एक खोखा कार्टूस तथा चार मोबाइल भी वरामत किये गए हैं तथा गिरफतार अभियुक्तु के विरुद्विदिक कारवाही की जा रही है इसमें पूरी घेराबंदी की गई, इसमें इंटेक्निकल इंटिलिजन्स है, उनका सहरा लिया गया और इस केस को क्रेक किया गया, इसमें थीन अपराद भी पकड़े गया, जब इससे गहन पूस्तार हुई तो पता चला कि इसमें जो एक व्यक्ति है विनोस और उसका आले हैं, ये इनके रिस्ते में भी लगते हैं, इन लोगों ने देखा कि जब ये व्यक्ति जो है अपना एक गाउं में घर है और उसके बाद बाहर एक और घर बनवा रहे थे, इस क्रम में नहीं लगा कि ज्यादा धनाध्य हो गया है, तो उसके एकलोसे बच्चे का आपह ये लोग बच्चे को आए और गाड़ी में बैठा करके ले गए और एक क्यूब बेल पे रखा, वहां पे गुड़ू को उसकी रिफाज़त करने के लिए रख दिया, बाद में गुड़ू ने बच्चे के पिटा को फोन किया, कि आप पैसा तयार रखिएगा और पुलिस क इन फार्म किया, और हम लोगों ने सादे कपड़ों में पुलिस लगाई, कई टीमें बनाई, इसमें पूरा एक नेटवर्क बनाये गया, कि कैसे कैसे इन लोगों ने इसको ले जाके बच्चे को छपाया है, वहां तक रात भर प्रयास किया गया, शे घंटे के अंदर ही प कमंचे यह सब बरामद हुए हैं और बच्चा साकुसल है, उसको भी बरामद किया गया है, अभी इनके इखलाब बिधिक कारवाई की जा रही है